सो हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं Oppo F19s mobile में app clone setting कैसे किया जाता है। यानी दोस्तों किसी भी ऐप को अगर आप डबल करके यूज करना चाहते हैं, वो दोस्तों चाहे आपका फेसबुक हो या इंस्टाग्राम हो या व्हाट्सएप हो, किसी भी ऐप को अगर आप डबल करना चाहते हैं तो बड़ी ही आसान तरीके से दोस्तों किसी भी ऐप को आप डबल कर पाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो दोस्तों क्या है ये सेटिंग, चलिए सीख लेते हैं इस वीडियो में।
तो इसके लिए दोस्तों आप सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करेंगे और जैसे ही ओपन हो जाएगा दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे को आएंगे, यहाँ पे दोस्तों देखेंगे ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे ऐप क्लोनर का ऑप्शन हो जाएगा। सिंपली दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। और जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ आपके मोबाइल में जो भी ऐप्स यहाँ पे शो होंगी, ठीक है, जैसे कि हमारे फ़ोन में दो ही ऐसी ऐप्स हैं जो डबल हो सकती हैं। आप दोस्तों अपने मोबाइल में कौन-कौन सी ऐप चलाते हैं, जो भी दोस्तों चलाते होंगे वो दोस्तों जो ऐप्स डबल होने वाली होंगी वो यहाँ पे शो हो जाएंगी, ठीक है। अब दोस्तों जिस ऐप को आप डबल करना चाहते हैं, जैसे फेसबुक को डबल करना चाहते हैं, तो सिंपली दोस्तों हम फेसबुक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आप दोस्तों यहाँ पे देखेंगे क्रिएट app clone का ऑप्शन हो रहा है, सिंपली दोस्तों इसे इनेबल कर देना है, ठीक है। और जैसे ही दोस्तों इनेबल हो जाएगा, अब सक्सेसफुली आपका जो है ऐप डबल हो जाएगा। चलिए आपको हम दिखा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम बैक जाएंगे, ठीक है, और अपने स्क्रीन को ओपन करेंगे, ठीक है। और ओपन हो जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे हमारा डबल फेसबुक दिख रहा है, ठीक है। आप दोस्तों यहाँ से आप जो है डबल ऐप यूज कर पाएंगे, ठीक है।